Very good morning to all of you दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एजुकेशन केयर सिक्स में। और एक बड़ी खबर आ रही है दोस्तों यहाँ से, जहाँ बिहार दरोगा का एडमिट कार्ड आ चुका है। आज 10 तारीख है और 10 दिसंबर को आप लोगों को यहाँ पे लिंक एक्टिवेट करने के लिए बोला गया था। तो जैसे ही आप इस लिंक पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरह से पेज ओपन हो जाएगा। आप लोग को एडमिट कार्ड डाउनलोड करने के लिए यहाँ पे क्लिक करना होगा। जी हाँ, डाउनलोड प्रीलिम्स एडमिट कार्ड। तो देख सकते हैं कैसे आपको एडमिट कार्ड अपना डाउनलोड करना है। जो इंस्ट्रक्शन दिए गए हैं आपको ये इंस्ट्रक्शन एक बार फिर से पढ़ लेना होगा। जी हाँ, जी हाँ, तभी आप इसमें एडमिट कार्ड डाउनलोड कीजिएगा। और जैसे ही आप इस पर क्लिक करते हैं तो आपके सामने ये पेज ओपन हो जाएगा। जैसे ही आप यहाँ पे अपना रजिस्ट्रेशन नंबर डालेंगे और या फिर आपके पास अगर रजिस्ट्रेशन नंबर अभी नहीं है तो अपने मोबाइल नंबर को, जिससे कि आपने इस फॉर्म को भरा था, उस नंबर को यहाँ डालेंगे, उस पर आपको एक ओटीपी जा सकता है, ठीक है। और डेट ऑफ बर्थ अपना डालेंगे और यहाँ पे ये आपका डेट ऑफ बर्थ डाल के इस कैप्चे को यहाँ पे डालना है और सबमिट पे क्लिक कर देना है। चलिए मैं एक छात्र का यहाँ पे एडमिट कार्ड डाउनलोड करके दिखलाता हूँ और आप लोग भी मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइएगा कि आपका सेंटर कहाँ गया है। तो ये आप देख सकते हैं यहाँ पे एक छात्र का यहाँ पे हमने एडमिट कार्ड डाउनलोड कर लिया है, ठीक है। और ये एडमिट कार्ड यहाँ पे आप देख सकते हैं इनका, और ये सारा जो डिटेल है मैंने आपको यहाँ से बताया है। इस तरह से आप अपना एडमिट कार्ड भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो इनका जो सेंटर गया है, जैसे ही आप यहाँ पे इसको डाउनलोड करने का प्रयास करेंगे, आपसे एक यहाँ पे कैप्चा फिल करने को बोलेगा। ये कैप्चा क्या है? तो वन टाइम पासवर्ड है, जो कि आपके रजिस्ट्रेशन मोबाइल नंबर पे जाएगा और या तो आपके ईमेल आईडी पे जाएगा। तो कुछ इस तरह से एक नया अपडेट इस बार दिया गया है। जी हाँ, ये जो है आपका जो मोबाइल से आपने रजिस्ट्रेशन किया था उस पे जाएगा, या तो जो आपने ईमेल आईडी आपने दिया था उस पे जाएगा ये आपको। तो ये सिर्फ और सिर्फ आप ही अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं यहाँ से, ठीक है। तो चलिए मैं यहाँ पे इनका डाउनलोड करके दिखला देता हूँ, है ना, यहाँ पे जो भी अपडेट है। तो कुछ इस तरह से आप अपना एडमिट कार्ड यहाँ पे डाउनलोड कर सकेंगे। जी हाँ, और साथ में कुछ इंस्ट्रक्शन दिए गए हैं, जिन इंस्ट्रक्शन को आपको मैंने पहले भी बता दिया है, जो कि इंस्ट्रक्शन आपको शुरू में दिया गया है। तो ये आपको एडमिट कार्ड लेकर जाना होगा और ये इंस्ट्रक्शन एक बार फिर से आप लोग देख लीजिएगा। यहाँ पे एक प्रवेश पत्र के बिना परीक्षा भवन में आपका अपडेट नहीं माना जाएगा और परीक्षा केंद्र में रिपोर्टिंग टाइम के बाद किसी भी परिस्थिति में प्रवेश की अनुमति नहीं मिलेगी। इस प्रवेश पत्र को परीक्षा के बाद अपने पास सुरक्षित रखना होगा, क्योंकि बाद में दिए गए चरणों में बिहार पुलिस के अवर सेवा आयोग की मांग की जाएगी। तो आपको अपना ये एडमिट कार्ड बचा के रखना होगा। परीक्षा केंद्र अपने साथ वही फोटो पहचान पत्र रखें जिसका कि विवरण अपने आपने आवेदन पत्र में दिया है, जिसके कि वीक्षक द्वारा मांगा भी जाएगा और दिखाना पड़ेगा।
दोस्तों यहाँ पे इंप्रेशंस जो है यहाँ पे या जो, जो कि किसी भी अन्य व्यक्ति को अपने स्थान पर परीक्षा में बैठाना या फिर फर्जी नाम से अथवा किसी भी अन्य अभ्यर्थी के स्थान पर परीक्षा देना, परीक्षा में कदाचार, धोखाधड़ी और आईपीसी की धारा 419, 468 और 471 के तहत दंडनीय माना जाएगा। सात वर्षों तक की सजा भी हो सकती है पकड़े जाने पे। और अथर यहाँ पे दंड अथवा जो है यहाँ पे दंड अथवा दोनों का प्रावधान भी है। परीक्षा में किसी प्रकार का कदाचार करते हुए पकड़े जाने पर दोषी व्यक्तियों के विरुद्ध में परीक्षा स्थल पर संचालन 1981 के तहत आपको उचित कार्रवाई भी की जाएगी। दोस्तों यहाँ पे किसी भी परिस्थिति में परीक्षा स्थान पर केंद्र में कोई भी फेरबदल नहीं माना जाएगा। अभ्यर्थी अपने प्रवेश पत्र में उल्लिखित परीक्षा के केंद्र आवंटित रोल नंबर के स्थान पर ही यहाँ पे परीक्षा देंगे, उनका उम्मीदवारी अन्यथा रद्द कर दिया जाएगा। यहाँ पे कोई भी लिखित परीक्षा या लिखित सामग्री जो है प्रवेश पत्र पर कोई लेख या सदा कागज या क्लिप बोर्ड या slide rule, calculator, mobile, Bluetooth ये सब नहीं ले जाने हैं आपको यहाँ पे, ठीक है, ध्यान में रखिएगा। यहाँ पे दोस्तों उत्तर पत्रक को भरने के पहले आपको ए ओ एम आर पर अपने लिखे गए निर्देशों को ध्यानपूर्वक पढ़ना होगा और फिर अपनी पहचान देनी होगी वहाँ पर, ठीक है। ऐसा कोई भी चिन्हित नहीं कीजिएगा अपने ओ एम आर पे कि आपको यहाँ पे बाहर कर दिया जाए, इधर उधर कुछ भी मत लिखिएगा। गोला रंगते समय सर्कल को अच्छे से रंगेंगे, नीले या काले पेन का इस्तेमाल करेंगे आप लोग, ठीक है, ये पॉइंट पेन होना चाहिए। और उत्तर अंकित करने के पश्चात उसे बदलने का प्रयत्न भी ना करेंगे दोबारा, एक बार जो हो गया सो हो गया, ठीक है। उत्तर गलत माना जाएगा अन्यथा आप उसमें काट पीट किए तो या इरेजिंग वगैरह किए तो। दोस्तों अभ्यर्थी को परीक्षा समाप्त होने के पहले ओ एम आर उत्तर पुस्तिका उन्हें दी गई प्रस्तुति वीक्षक के सौंपना होगा, जो कि कक्षा छोड़ने से अनुमति नहीं मिलेगी अन्यथा। उत्तर पत्रक एवं पत्र पुस्तिका जो है बिहार पुलिस अवर सेवा आयोग पटना की संपत्ति है, इन्हें ले जाने प्रयत्न करने का ये दंडनीय अपराध माना जाएगा। तो ये एक नोटिफिकेशन के जरिए इंस्ट्रक्शन भी दे दिया गया है आपका, ठीक है। और आप लोगों को देखिए ये तीन इंस्ट्रक्शन बहुत इंपॉर्टेंट है। आप लोगों को वैक्सीनेशन अगर नहीं लिए हैं तो R T P C R जो है अपना लेकर जाना होगा करवा के, ठीक है, ध्यान में रखिएगा परीक्षा केंद्र पर। अगर आप लोगों ने अपना जो वैक्सीन ले लिया है उनको भी यहाँ बोला जा रहा है कि कोविड के दौरान वैक्सीन एक या दो डोज ले चुके हैं, वैक्सीनेशन सर्टिफिकेट लेकर जाएंगे साथ में। वैसे अभ्यर्थी जिन्हें वैक्सीन नहीं लगी है वो परीक्षा के तिथि के एक सप्ताह पूर्व R T P C R test करवा कर अपने रिपोर्ट अपने साथ रख लेंगे। और ये दोस्तों रिपोर्ट वीक्षक से मांगा जाएगा तो वहाँ पे आपको दिखाना होगा, ठीक है। मास्क, सैनिटाइजर वगैरह अपना खुद लेके जाना है, बोतल में पानी भी अपना खुद लेके जाना है। परीक्षा केंद्र पर परीक्षा के दौरान प्रत्येक अभ्यर्थी को फोटो ली जाएगी, फोटो लेने में आप उनका सहयोग करेंगे मास्क हटाकर, ठीक है। फोटो नहीं खिंचवाएंगे तो उम्मीदवारी रद्द कर दी जाएगी। परीक्षा केंद्र के अंदर मोबाइल फ़ोन ले जाना वर्जित है, मोबाइल फ़ोन के साथ पाए जाने पर आपकी परीक्षा रद्द कर दी जाएगी। तो ये इंपॉर्टेंट अपडेट यहाँ से दिया गया है, जो कि इंस्ट्रक्शन है इसके दिए गए।
इनके सेंटर्स जो भी आपको जहाँ मिल रहा है वहाँ पे आपको है, बट ये छात्र जो है इनका सेंटर्स हाजीपुर दिया है। और प्लीज़ कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइएगा आप लोग का सेंटर कहाँ गया है। थोड़ा सा अभी वेबसाइट जो है ना इसका ये बहुत ही स्लो चल रहा है यहाँ पे, ठीक है। तो वेबसाइट बहुत ही ज़्यादा जब स्लो चल रहा है तो मैं आप लोगों को बोलना चाहूँगा कि थोड़ा सा इंतज़ार कर लीजिएगा, ज़्यादा जल्दबाजी भी करने की ज़रूरत नहीं है, आराम से। अभी 10 दिन टाइम है आप लोगों के पास, आराम से देखिए वेबसाइट खुलेगा, यहाँ पे डाउनलोड पे क्लिक करना है, अपना रजिस्ट्रेशन नंबर या मोबाइल नंबर डालना है, डेट ऑफ बर्थ डालना है, इस कैप्चे को यहाँ डालना है, कैप्चे को सबमिट करना है, तो आपको आपका जो है ना इस पेज पे ले जाएगा जहाँ से बोलेगा कि आप अपना ओटीपी डालिए, और ओटीपी जो है ना आपके मोबाइल नंबर या फिर आपके ईमेल आईडी पे ही भेजा जाएगा। तो वो ओटीपी जो है ना आप वहाँ पे डालेंगे तो आपका ADMIT CARD डाउनलोड हो जाएगा। तो ये प्रक्रिया है दोस्तों, और ये सारा जो प्रोसेस है मैंने बताया, और इस बार नया प्रोसेस है, इस बार आपका ADMIT CARD यहाँ पे डाउनलोड करने को बोला जा रहा है। ऑल द बेस्ट. और अब आपका ADMIT CARD आ चुका है, तो तैयारी के लिए हमने एक रणनीति वीडियो बनाई है YT Education पे जाके देखिए उसको और लग जाइए अपनी परीक्षा की तैयारी में। जो भी आपके डाउट है आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं, यहाँ पे जो भी छात्र यहाँ पे पूछना चाहते हैं। तो अभी अपना ADMIT CARD जब डाउनलोड करेंगे तो कुछ इस तरह से एरर भी आप लोगों को दे सकता है, ठीक है। यहाँ पे कुछ अभी आपका नेटवर्क इशू होगा तो आप लोग थोड़ा इंतज़ार कीजिए, घबराने की ज़रूरत बिल्कुल नहीं है। जिनका डाउनलोड हो रहा है उनका डाउनलोड हो जाएगा आराम से, जिनका नहीं हो रहा है थोड़ा इंतज़ार करके कर लीजिएगा। ताकि अभी पूरे यहाँ पे जो है ना बिहार बीपीएससी एसएससी के ऑफिशियल वेबसाइट पे थोड़ा कंजेक्शन ज़्यादा है, बहुत सारे छात्र यहाँ पे डाउनलोड कर रहे होंगे, है ना। और चूँकि आप लोगों को पता है कि यहाँ पे 6-7 लाख 8 लाख जो छात्र हैं फॉर्म भरे हैं, तो एक साथ इस वेबसाइट पे आ रहे होंगे, तो इस वेबसाइट की क्या हालत हो रही होगी। तो आप लोग भी सहयोग करें, वेबसाइट पे आराम से अपना ADMIT CARD डाउनलोड करें, चिंता की कोई विषय नहीं है। फिर भी ADMIT CARD में कोई दिक्कत होगा तो बताइएगा कमेंट सेक्शन में कमेंट करके, उसके लिए भी उपाय आपको बताए जाएंगे। धन्यवाद दोस्तों।